ओम स्री गनी सायनम दूस्तू एस्प्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दूस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 सितंबर सौंबार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मझबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुआत में ही अपने महत्पपून कार्रों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंप्रटीशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव नहें दोस्तो इस समय की की गई मेहनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपने उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भागय आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परणाम आज हासिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी क अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती हो और घरेलो विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तो साथि साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी ह करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्वपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंदरित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का क अर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगैदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुश रहेंगे दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी वैतीत करें दोस्तों परिवार का वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक हैं साथ इसाथ पती-पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर रिष्टा रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुसनुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गती विदियों में छोटी-छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जहां दोस्तो आज वैवसाइक गती विदि पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमिंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमिंट मिलने से आर्थिक समस्यां हल होंगी नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तर्रकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना की घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गति विदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्यक्ता है विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है साती सात कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाए आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो थकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद लाल रंग का रेसमी धागा लें जा दोस्तो उसके बाद आप इस धागे को अपनी लंबाई के बराबर काट लें इसके बाद आप इस धागे को ढोखर आम के एक पत्ते पर लपेट लें इसके बाद आप इसको भगवान भोलेनात के मंतर ओम नामा शिवाय मंतर का जाप करते हुए बहते हुए पानी में प्राहित कर दें और साथ्यसाथ अपनी मनो काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके सम वस्तकार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भोलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद